नमस्कार, मैं एकता गुप्ता और आप देख रहे हैं हंगामा टाइम्स न्यूज। रुख करते उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर और, ऐसे ही बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें और ताजा तरीन खबरों को पढ़ने के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं।
जिले में चार सीटों पर खिला कमल, दो पर दौड़ी साइकिल। आपको बता दें इस वक्त की जो बड़ी खबर सामने आ रही है, फतेहपुर विधानसभा चुनाव में जिले की छह सीटों में चार पर बीजेपी ने जीत हासिल की है, दो पर समाजवादी पार्टी ने परचम लहराया है। वहीं आपको बताते चलें कि साल दो हज़ार सत्रह में बीजेपी ने जिले की सभी सीटों पर जीत हासिल की थी, जबकि इस बार दो सीटों पर सपा ने बाजी मारी है। जिले की हुसैनगंज सीट से सपा प्रत्याशी उषा मौर्य ने चौबीस हज़ार आठ सौ बानवे वोटों से चुनाव जीता। वहीं जबकि योगी सरकार में मंत्री रहे रणवेंद्र प्रताप सिंह चुनाव हार गए। वहीं बिंदगी से अपना दल एस के प्रत्याशी व प्रदेश सरकार के कारागार राज्य मंत्री जयकुमार जैकी चार हज़ार तीन सौ उनतीस वोटों से सपा उम्मीदवार दयालु गुप्ता को हराते हुए चुनाव में जीत हासिल की है।
दूसरी बार जीते हैं, जीत का श्रेय किसको देते हैं और आगे क्या प्राथमिकताएं रहेंगी?
हंगामा टाइम्स ब्यूरो।
जीत जो हुई केंद्र सरकार की, आदरणीय प्रधानमंत्री जी के कार्यों की, आदरणीय मुख्यमंत्री जी के, और पाँच साल जो क्षेत्र पर हम जनता के बीच में रहने का काम किया तो जनता ने उसी विश्वास के साथ आशीर्वाद देने का काम किया। जो उनके सुख दुख पर जो सरकार की कल्याणकारी योजनाएं थी आदरणीय मोदी जी, आदरणीय योगी जी की, जब भी उनको लेकर जनता में विश्वास व्यक्त हुआ कि विकास गुप्ता ही हमारा ध्यान देंगे, हमारे सुख दुख में खड़े रहने का काम करेंगे।
फाइट टफ थी, सपा ने तगड़ी टक्कर दी है, मानते हैं इस चीज को?
कहाँ फाइट थी ही नहीं, ज़्यादा वोटों से जीते हैं, लगभग साढ़े तेरह हजार वोटों से जीते हैं। और तेरह हजार कम वोट नहीं होते, काफ़ी वोट होते हैं।
नहीं, पिछली बार की अपेक्षा इस बार।
नहीं, पिछली बार मामला दूसरा था, इस बार मामला दूसरा है।
हाँ, वही।
इस इस बार जो एक साल प्रत्याशी हुए और उनने गलत प्रचार भी करने का काम किया और वो कह रहे थे कि अखिलेश जी ये काम करेंगे। अब जनता खुद जानती थी, भ्रमित हुई। भ्रमित होने के बाद फिर उनने कमल के फूल को आशीर्वाद देने का काम किया।
ठीक है।
धन्यवाद देना चाहता हूं और बिंदकी विधानसभा के सभी भारतीय जनता पार्टी, अपना दल और निषाद पार्टी के कार्यकर्ता बंधुओं को, बूथ तक के कार्यकर्ताओं को बहुत बहुत साधुवाद और धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने, मैं बगल की विधानसभा से चुनाव में विधायक बना था सत्रह में, जब मैं बिंदकी आया, जिस तरीके से यहाँ संगठन के लोगों ने हाथों हाथ लिया और कार्यकर्ताओं ने और जनता ने मुझे जीत दिलाई है, इसके लिए मैं पूरे पाँच साल तक इस कार्यकाल में बिंदकी विधानसभा के विकास के लिए पूर्ण रूप से समर्पित होकर काम करूंगा और बिंदकी का विकास करूंगा।
टफ मान रहे थे, आपकी सीट बड़ी टफ मानी जा रही थी, तगड़ी फाइट मिली आपको, मानते हैं ऐसा समाजवादी पार्टी से?
देखिए, पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर जो माहौल था, जो हमें वोट मिलना था वो हमें वोट मिला। टक्कर जब जीत हार का अंतर कम है तो टक्कर तो थी, और हमेशा राजनीति में हमेशा जो भी चुनौतियां हों उन्हें स्वीकार करना चाहिए। और हम लोग विद्यार्थी जीवन से राजनीति करते हैं, छात्र संघ में भी हम लोगों ने काम किया, पंचायत में भी काम किया। हमारा पूरा जीवन ही संघर्षमय है और संघर्षों को हम चुनौती के रूप में लेते हैं और विजय तक पहुंचाते हैं, जो काम हमने किया।